हुआ हुआ हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू माई अनाधर वीडियो आज मैं बिर्पड़ा जा रहा हूं कुछ काम से सो बिर्पड़ा पहुंच के आप लोग से मिलेंगे सो का इस हम लोग बिर्पड़ा पहुंचने वाले हैं तीन ही किलोमेटर बाकी है सिर्फ और यहां देखिए बहुत ही सुन्दर लाग रहा है देखने के लिए चावगान दोनों साइट बीच में रास्ता और यह एरिया पह होती स्पीट में था हम लोग तो मैं आने के समय देखाऊंगा और यहां देखिए हम लोग फास गये हैं ट्राफिक जाम है तो ज्यादा दूर नहीं है हम लोग पहुंच ही गया यह चोपाती साइट से निकल गए तो यह देखिए यलो लाइट जाल रहा है ट्राफिक में च चलते हैं अमलोग का बस्टेन का और यह बीरपड़ा का पॉस्ट ओफिस और यह साइड में है एलेक्ट्रीक ओफिस और यह देखिए बीरपड़ा का गली और घार्जा इस तरह से है पर सबतरब दुकान है वह रहा है यह यह पहुंच गए हैं यहां पर मेला भी लगा सबसे पहले अपना काम कर लेते हैं उसका बाद है तो गाइस हम लोग यह स्टेट बेंक वारा गाली का अंदर जाएंगे तो गाइस मेरा भाई ने सजेस्ट किया कि पर दूसरा जगह में जाके देखते हैं उसमी पर जा रहे हैं और यह आपार देखिए यह लोग डिसकस कर रहे हैं कि कितना प्राइस है एक्चुली हम लोग वेडिंग कार्ट को चापाने आए हैं सो गाइस हम लोग का काम हो गया अभी हम लोग मेला घुमने के लिए जाएंगे जो कि हम लोग देखा था तो हम लोग दूसरा गेट से एंट्रेंस कर रहे हैं यह वाला तो देखिए यहां पर कुछ अच्छा उपका साब है तो बहुत कुछ देखने के लिए मिलेगा देखिए यहां पर बहुत सारा चीज खाने के लिए है और मेरा देदी लीट कर रहे है आगे-आगे इधर देखिए बहुत समन साब है कि और दिखिये रहे पाकर है भाई यह पर मिठाई साथ है और बंने के लिए किब लें तो घुमने के लिए लेकिन सोच रहे है कि क्या लेंगई वैसी पैसा तो नहीं है Empress स लिमिटेट पैसा है और समान देकर उत्यक्त कुछ लेने क मान कर रहा है सो गाइस हम लोग फूल का दुकान में आये हैं यहां पार मेरे दीदी कुछ फूल देख रही है हम लोगा घार तो बन गया चोटा सा लेकिन डेकोराट करने के लिए कुछ नहीं है तो इसको यह बहुत ही अच्छा लाग रहा है तो इसका दाम कुछ ज़्यादा ही बता रहा है दीख रहा है छोटा दाम तो ज़्यादा बता रहा है तो गाइस यह वाइट वाला फूल यह दोनों ही अच्छा लाग रहा है पर कौन सा लेंगे वही शोच रहे हैं और फिर ये येलो वाला और पिंपॉला भी पसंद आया तो हम लोग पिंपॉला ही लिया और ये फूल को वाल में चिपकाने के लिए एक क्लीप लिये हैं हम लोग खुप वाल में प्रेश कर सकते हैं हम लोग चाप पिला देंगे ये ही काप में आप लोगो को और नहीं पर देखे अब दो समन ले फूल और काप चलते हैं आगे आई से जो काप है ये मत्ति का काप है बहुत अच्छा लाग है देखने के लिए इसलिए में पकड़ के देख रहा हूं और एक ट्रे भी लेना है जब काप लिए है तो ट्रे भी लेना है हमें उसी को देख रहे हैं प कि गज़े मां के लिए एक भी भी बेख नहीं है तो यहां पर बेख देख रहे हैं इसलिए यो लाल वाला वाला बेख इसको पसंद आया और साथ में ओर इक पसंद आया तो यह दुनों मैं बेग में से एक pools लेने के लिए सौच रहे हैं सो गाईस यह जो मेला है इसमें दम में भी मिलता है ज्यादा दम में भी मिलता है कुछ बोल नहीं सकते है तो आए हैं देख रही हुई आप यह वह लाज्टयमें तो फीक्स प्राइस बोल रहा है यह 180 का कुछ भी समन लो 180 लगेगा जब तक मेरा दिदी वहां बेक लेती है में इधर में देख रहा हूं देखिए यहां पर कुछ समन सब रखा हुआ है खेलने का जब में छोटा में मेला आता था तो जीत करता था यह सब समन को खरीदने के लिए सो गाइस हम बेक ले लिए हैं मेरा दिदी बहुत ही खूस है गाइस में वही तितली को खरीद रहा हूं यहां पर जो की वाल में पेस्ट करने से अच्छा दिखेगा वाल तो उसी को में पर्चेस कर रहा हूं तीस रुपिया करके पीस मांग रहा है वह पेगट का अंदर में पांच रहेगा और साथ में ही पानी में डूबाने वाल भी लिया दास रुपिया का अधर में ट्रे का दाम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे थे और यह जगा में थोड़ा काम मिल रहा है तो आम लोग यही से एक ट्रे ले ले लेते हैं गाइस हम लोग सोचे थे कुछ खरी देंगे भी नहीं लेकिन यहां आने से कुछ और ही हो जाता है देखिए इतना समान ले लिया हम लोग खौल कर देखा बाइस यहां बहुत काइब का आचार है और देखिए यहां पर यह आंदरा की आचार डूंड रही है मिलेगा भी नहीं है इसे बेर का हिंडी का पास्ट चालता का है पास्थ आचार महाराष्टरा में बहुत फेमस है तुम कोई सा भी दुकान में जाओ तुमको यह चक्ति मिलेगा और वहां से तिलमिंग है ना इसके पास आटा करेंगे इसमें तो गाइस हम लोग काप में पिक्चर प्रिंट करने में दुकान में आये हैं और सोच रहे हैं कि मेरा बहां का पिक्चर प्रिंट करेंगे इसमें कि सोगाइस हम पिक्चर सेलेक कर लेते हें और यहां देखे वह अनका साथ होगावN ऊफिप्टिंए तो हम प्रिंट करने के लिए और दूश् Alien कर लेते हें तरह पॡुत गूं लिए आब इस सिरे कुछ खाने के लिए करे वह रापास जाएगे्गे पर। जलेबी ले लेते हैं यहां से, देखाओ इलार, आगे मैं खा रहा है, तो आज का दीन बहुत ही अच्छा था, हमने बहुत समान लिया, यह देखो, ट्रे लिये, कप लिये, फूल लिये, चलेबी लिये, और एक सर्प्राइस गिफ लिये, मां के लिये बैंग लिये, सो गाइस, हम लोग का मेला घुमना हो गया, तो अभी हम घार जाएंगे, बहुत ही ठाक दे है, वापस जाना है घार अभी, गाइस, घिरपड़ा का फाइनल व्यू देख लेजिए, आप लोग, यहां कुछ होटेल साब है, और इस तरफ देखिए, मैजिक स्टेंड, टोटो स करते हैं, और यहां पर गेट लगा हुआ है, फस्ट गेट, मैला घुषने के लिए, और इस तरफ देखिए, कुछ फाल का दुकान है, तो गाइस, हम लोग टोटों में चड़ गए है, जार जाने के लिए, लेकल बड़ी तक जाएंगे, यह प्रोपोसे, गाइस, हम लोग बीट बड़ा करके अब बीटी पहुंच गए है, तो बीज है, पहुंच गए है, अब बीज को क्रोस करके जो वो साइट का जो जगा है, यह जगा मैं लेपर सब का बहुत ही आना है, तब मैं साइन बोट आपनों को दिखा नहीं पाया, तो आभी देखिए हैंगा, गाइस हम लोग एथल बड़ी में उतर गए है, और अभी हम लोग महाँ पर बैंक आप इंडिया का एट्येम जा रहे हैं, जो कि पीन सेट करना है, राइट साइड में है एट्येम लेकिन एट्येम तो है ही नहीं, बैट लग, एट्येम का लोकेशन चेंज किया गया है, यह है मॉम इनको सर्प्राइस देने वाले है, देखते है कैसा खूस होती है, हपन बीटी, मा, हपन बीटी कुरी, तो गाइस मेरा बहन घार में नहीं थी, आप आ गए यहां देखिए किस तरह से हास रहे है, तो इसको हम लोग एक सर्प्राइस देने वाला है, तो देखते है, पन क्या सर्प्राइज लेके आया हुआ क्या ला सकता है तुम उदर देख करके बोलो क्या ला सकता है जुता जुता चाहिए जुता सेंडल ना आग बंद करो दो लो हाथ पर दर नहीं देख कर वावटी वान टू थी यह वह ज्यादा ही इस्पेसाल है उसी ले एक एक तंटे खोलो इसको पंगले खोलो कि है अब जादा इसके चल्गा खोलो अभी क्या है बोलो क्या इसमें क्या लिखाई काहां दिखाऊ हो फपन बिटी फोटो क्या करेगा इसमें करें चाहा पीए गया एक कप चाह पीएगा अरो फूल को जुनांगा मेरा घर में बेग में देखो औरेगो सर्प्राइस लाया हूं जाके देखो टेंटेनन अगया में बड़ा वला चैन में अ क्या करगा इसको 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 पीचुकाऊंगा कहां पर देवाल में कि पूल का साथ में अर एक है ऐसी खेलने वाला चोटा सा पेकेट है इसको पानी में डूबागे रखूंगा तो फिर गुटी बनेगा एक लास्ट कोर्शन ये पिक्चर जो दीख रहा है फोटो कौन सा वला में सेलेट किया हूं कौन सा वला दिदी ये वला दादा और ये वला दिदी तुम को कैसा पता है पता है तुम इंटिलिजांट है सो गाइस बहुत रात भी हो गया तो मैं अभी मेरा बान का रूम में आया हूं वो जो फूल दिया था उसको कैसा डेकोरेट की है उसी को दिखाने के लिए आया हूं आप लोगों को तो अब लोग देखिए इस तरह से वो डेकोरेट की है रात है इसलिए उतना क्लियर नहीं दिख रहा है दिन में क्लियर दिखेगा आप लोगों को विडियो बहुती अच्छा लगा होगा और मज़ा आया देखने के लिए तो अगर आप लोग अभी ताग मेरा चैनल को सबस्क्राइब नही पिया है तो आप लोग सबस्क्राइब कीजिए इस तरह का विडियो आप लोग को मिलते ही रहेगा तो मिलेंगे आगली व्यूडियो में तब तक लिए आप लोग फीट एंद रहाए आच्छा से रहें तो मिलेंगा आगली व्यूडियो में थेंक यू एंड गुडड नाइट एवर्यून